हेलो गाइस इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप ओरकर 11g को कैसे डाउनलोड और इंस्टॉल करेंगे तो इसका फूल प्रोसेस हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने ब्राउजर को उपें कर लेना है तो यहां से मैं करना चाहते हैं तो साथ को करने आपको मिल जाता है तो इसके वाद से आपको सारे और यहां से सबसे नीचे आ जाएना और यहां ज chili को यहां पर सेकंड वाला है Windows के लिए अगर आपका Windows है तो हैं नीचे वाले को Linux को सबसे लाउन्स वाले को नाउड हो फिर्स्ट वाले को पर करने के बाद यहां पर liman करेंगे और इसके बाधेian बटन ready नीचे क्लिक कर देना है तो यहां पर्लेक कर देते हैं और यह उसके बाद से हमें यहां पर फाले आपको साइन अप और लॉगिन करना पड़ेगा तो यहां सिस्वाइब फेलिए सब्सक्तिकर Vergleich यहाँ से हम देख लेते हैं तो हमें एक fun kiss on the क्रियेट कर देगा और इसके बाद यहाँ पे आपको एक icon create करना होगा ओर कल पर दिना अगर पवह से आगऑन पर त्रवारा अंट्रा स सारीं करना होगा तो सबसे पहले आपको को यहाँ पर बाकि सारा जो डीटेल उसको यहाँ पर फिल कर देना है तो यहां से हम से लेक्ट मेरी जो कंट्री वो इंडिया इंडिया सेस्ट कर लेंगे को नेम्हीं यहां प match लिख देना है और जोस्ट टाइटल इंडिविज है ऑप लिख सकते हैं वहánd 시 बिख iorn number यहां प्रिक देंगे बादाब कर सकते हैं जो डॉच कि उच्छाले से बलीनगे करने के बाद आपको बैक जाएंगे और इस वाले पेज पर आजेंगे अगाउंट संग पर इस को अगें किया है जैसे हम रहुंत हो जाएगा उसके बाद से जो डाउनलोड था तो मैंठी स्टार्ट हो जाएगा तो आप यहां पर दाउनलोड करते हैं उसको हम एक folder में रखते हैं तो मैंने एक दूसरा folder select कर लिया और इसी के अंदर मैंने software name का एक folder बनाया हुआ इसी folder के अंदर जितने software हम download करते हैं इसी में रखते हैं आप कहीं भी रख सकते हैं कोई प्रॉलम नहीं है करने के बाद इसको हम यहां पर इसको select कर लेंगे और जिस्त आफ पर click कर देंगे और यहां पर start download पर click कर देंगे और यहां पर मैंपको इसका size 316 यानि 316 MMB की तो फाइल यहां पर download हो जाएगे यह अपर net की करता है ने अच्छी रहेंगे तो यहां से देख सकते हैं मेरी यहां पर डाउन्लोड हो गई फाइल और यहां से इसको ओपें फोल्डर पे क्लिक कर देंगे और इसको यहां से ओपेंड कर लेंगे कि लुए उपें करने के बाद यहां पर आपको isp right click कर लेना है और इसको ऩी ङ्था कर data को तो इसको एक्षक्ड बाल इस्ट हर शाफ्ड को रिशाप्राइब कर लीगोड कर दे च Hazard इसके बाद से एक्स्रक्ट फाइल पर क्लिक कर देंगे और यहां से इसको एक्स्रक्ट कर लेंगे उसके बाद यहां पर एक्स्रक्ट हो जाएगा और यहांपे इसको उप्ञन किलेंगी और यहांपे आपको सेर्ट डवा य्वीश कि एफाईल मिल जाएगी इसपर आपको डवल क्लिक करना यहीं हमाराija क्सीपाईल के इसको उपने इंस्टॉर करने हैं तो यह यहां पर थोड़ा सा वेट कर लेते हैं कुछ सेकिंद का और उसके घुन लाइसन है यहां पर कम्प्लीट हो जाता है होने के बाद हमारा प्रोसेस है यहां पर नेक्स पर क्लिक कर देना है है और करने के बाद हैं अधा रिक्रिक कर देना है और इसके वाधि जो आप पे लोकेशन है तो सबसे पहले की जो अध्यान पर निगए अंदर यह पालधे नबन बनटे जाएगा तो और यह जाती है अधार इस लाप्टॉप यहां पर दूसरे डिराइब में एक फोल्डर क्रेट कर लेजिए और उसी के अंदर सारे सौफटेयर के जो भी फाइल से उस में रखिए तो मैं ने डिराइब के अंदर एक फोल्डर यहां पर ग्रियेट कर लेते लेए तो द्राइब को आप से अंवे कर सकते बुसक्त नियूद करना है और यह अधने पर के और उसे पर रखना से और यहां पर हैं पे जाएंगे और एक न्यू फोल्डर क्रियाट कर लेंगे तो मैंने इसको D-Drive के अंदर मैंने बनाया हुआ तो D-Drive को मैंने सेलेट किया और यह रहा हमारा ओरकल E-Akse justice पर क्लिक कर देंगे इसके बाद से जो location है यहां पर आ गया इसके बाद आपको पासवर्ड यांरे टेंगेे बाद से जो थे 3 यहां यहां पर पासवर्ड आयों से कर देए पूस्टlles के अप importante कि असन 25 थे 4 को दोगे साथ तो को यहां पर इंस्ट्लड पर क्लिक कर देना है और साविदा रहो हो यहां पर व挫द और यहांपे थोड़ी से डाउन्टोड हो जाएगा तर वीडियो को मैंने थोड़ा सा पहुंच किया है और पहुच कर ने के बाद हम यह समय है इंसettes से इं intervened करना है तो जैसे इस shortcut यानि की जब इसको open करेंगे तो यहां पर सबसे पहले एक error हो गया आएगा इस error को resolve करने के लिए सबसे पहले आपको दिस PC या माई computer में जाना है और यहां पर द्राइब के अंदर मैंने उसको रखा हुआ था फाइल को तो यह रहा हमारा Oracle EXC फाइल इसी के अंदर मैंने सारी फाइल रखी हुआ इसको open करेंगे और यहां पर आपको फाइल मिल जाएगी product का इसको open करेंगे और इसको इस सारी हमें यहां से remove किया करें तो इतने परट हो मिया से remove करना है छिस को हम हटा देंगे और इसके जब एकस कंगा पेमें लिखना है 8080 और इसको हम हम से cut कर देंगे और यहां पर हम हम टाइप कर देंगे 8080 बस हमें इतना ही लिखना है बाकी हमें कुछ करना है और इतना हो जाने के बाद यहां पर आपको नीची आजाना है ज़ेश्ट क्लिक ओन अप्लाई ओर ओके के 55 हो गया उसके बाद यहां से ओफें हो गया oh set होने के वाद सबसे फाले ही को आ जाना है लोग इन पर जैसे मभर खोली करें फिल्ग सब्सक्राइब इंटर करना एं तो लाइक मैंने यूजर नेयम यहां पर लिख दिया as guest up इंटर सकते हैं सिς आप हैं और यहां पर हम लॉग इन पर जैसे क्लिक करेंगे तो हम यहां से देख लेते हैं हैं तो पासवर्र लाइक मैंने किए 123 तो यहां से देख सकते हैं इंवालिड बता रहा है यानि कि हमें पासवर्ट बीडवल लोटी ही इंटर करना होगा जो हमने स्टार्टिंग में इंटर किया था तो मैंने बीडवल लोटी किया और जब सब कुछ सही रहेगा यहां पर लॉग इन हो जाएगा आप देख सकते हैं लॉग इन हो चुका जैस बादसे आपको यहां पर यहां पर रीटावेस क्रीड और यहां पर करते हैं और करने बाद सि स्ट्रॉ को कैसे टैट विंगर है तो इसकी वर्किंग मेली कैसे करना है क्रियेट करना हूं आप यहां से बता देते हैं लाइक है जो डेटाबेस का यूजर नेम है मैं ने कर दिया XE आप कोई भी नेम दे सकते हैं और जो एक्सप्रेशन यूजर नेम है इसको भी मैंने किया चुह पर सबस्दों और यहां पर आपको एक वर्क स्पесь क्रिएट हो जाएगा तो जैसे में न यहां से क्लिक किया और यहां पर स्ययव कर सकते हैं को इसके वाद आप हधे सकते हैं यहां कुछ इस टाइक कशें का इंटरफेस ओपिन हो जाएगा फिर हापर क्लिक है weeks को जो ओप्सन है यहां पर आपको created work space xc to begin click here to login यहां पर आपको login करना होगा फिर से तो यहां पर मैंने इसके login पर क्लिक किया और इसके बाद यहां पर आपको open हो जाएगा तो password आपको वहीं इंटर करना जो आपने इंटर किया तो बीडवलोटी वहां पर मैंने इंटर किया login कि यहां पर login हो जाएगा login होने के बाद सारे काम हमें करने होते हैं सारे काम जो होते हैं ब्रॉजर से किये जाते हैं और इसके बाद यहां पर हम इसको open करेंगे यहां पर password को यहां पर सेव कर लेते हैं और यहां पर लिखा sql Jar की swap तो यहां पर आपको open कर लेना और जैसे यह आप इसको open करेंगी बिए open करने के बाद यहां पर आपर सारी फाइल्स चाहते हि और यहां पर भाकी जो फाइल चैंपर कमांड यहां पर लिखना होता है SQL का तो यहां पर हमें जो इसकी query है query हमें हमें से लिखते हैं like मैंने है पकिए select इस्टार या फिर etrik इसको बोलते हैं तो पहले हमें पर select और s y s data from तो किसे हमें लेना है वह हमें लेना है यहां पर लिख देते हैं डूवल ठीक है तो जैसे हमें यहां पर टाइप करेंगे और टाइप करने के बाद इसको हम यहां से एक रंक यहां पर ग्रीक एक लिए पक्रेगे और आपर कोन से सकते हैं देख सकते हैं तो मैंने किया सिस डेट वर्ग to जैसे में निख्यान उसकी स्काङएगा में और एम इसके लेखिए साइड में हstiो और क्रीट हुगा है सारा क्रीट ओब्जेट आपीय है से देख सकते हैं टेवल सैंसाटे क्रिएटेबल से हमें यहा14 कर सकते हैं जो भी क्रीट करना है कर सकते निए लगृने के बाद यहां पदर फ़र्स बाले पाधर क्लिक करेंगी तो SQL workshop यहां पर जो है तो सारे प्रोसेस यहां पर आप इसको देख सकते हैं यहां इसको यहां से देख सकते हैं तो यहां से एक query हम लिक आपको दिखा देते हैं यहां पर SQL workshop इसको मैंने ओपें किया ओपें करने के बाद यहां पर हम जैसे SQL कमांड वाले यहां पर प्रिंगे और यहां पर हम टाइप कर देते हैं सेलेक्ट ऐस्टिक फ्रॉम तो जिस भी टेबल से हम का देखना चाहते हैं आपके कर सकते हैं कि हैं कि कमांड लाइन करेंगे तो जैसे मैंने किया और आप बाद यहां पर लिखा है run SQL तो यहां पर run SQL command line इसको यहां से open करेंगे SQL command line है यहां से सारी SQL query यहां से भी कर सकते हैं दो मेथड़ है दोनों तरीके से आप कर सकते हैं कि यहां पर type करेंगे connect XC तो XC का मैंने username बनाया हुआ था वहां पर जैसे यहां पर इंतर करेंगे इंतर करने बडान के इंपर password इंतर करना है बेफ newer OT इसके बाद हैं देख सकते right connected हो चुका है और होने के बाद आप सबस्यारी हम लिखते हैं दुम mobile का हम सारी क्राइब यहां लिखते हैं तो यहां पर टाइप करना होगा select 雷कु डेना होता है तो लिक दोल जोखाया बहुंट two लाट यदिते से सब करेंगें यहタ transition ऊस्वेर सब हिंदेग के सब्सक्र perfect गया है तो चिआ जाता है रहा हको बहुत आपका से यहां गये होंगे और इस तरह से बहुत ऊज़ी तरीके साब एक र सतों लें। तो इस तरह से बहुत तरह बहुत सारी अच्छी अची वीडियो देखने के लिए प्रेश वीडियो को लाइक करें और चैनल को अभी तक सबस्क्राइ Smash करें फैंक यि फॉर वांचींग